प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बूक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें बहें स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स जूबली पार्क में एक इमारत के लिफ्ट से दब कर एक बच्चे की दरधनाक मौत हो गई है ये पूरी घटना कहीं न कहीं लापरवाही का नतीजा है दरसल मामला एक फरवरी की रात का है करीब साड़े नौ बजे के आसपास ये हाथसा हुआ है जूबली पार्क ताहिरा अपार्टमेंट में रहने वाले मैनुद्दीन का छे साल का बच्चा जिसका नाम अब्दुलरजाक है अपनी मा से ये बच्चा पांच रुपे लेकर दुकान से खाने के लिए चीज लेने जा रहा था और लिफ्ट में ये बच्चा ग्राउंड फ्लोर पर पहुँचा लिफ्ट का पहला डूर तो इसने खोल दिया मगर دूसरा डूर नहीं खोल पाया और लिफ्ट इसी दोरान ऊपर की तरफ जाने लगी और इसी दोरान ये बच्चा लिफ्ट से नीचे गिर गया उपर से लिफ्ट जब नीचे आई तो ये मासूम बच्चा अब्दुलरजाक लिफ्ट के नीचे दब गया किसी तरह से लिफ्ट के नीचे दबे हुए बच्चे को निकाला गया और बिलाल अस्पताल ले जाया गया जिसके बाद प्राइम अस्पताल ले जाया गया मगर इन दोनों अस्पतालों ने जवाब दे दिया उसके बाद बच्चे को कलवा के शिवाजी महराज हस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने बच्चे को मुरित गोसित कर दिया इस तरह की घटनाओं से माबाप से लेकर इमारत की मेंटनेस पर भी सवाल उते हैं लिफ्ट से बच्चा कैसे नीचे गिरा लिफ्ट का डॉर ये बच्चा खोल नहीं पाया या फिर ये डॉर जाम था आखिरकार इस मासूम बच्चे का मौत का जिम्मेदार कौन है माबाप को लिफ्ट में अपने छोटे बच्चों को कभी अकेले नहीं फेजना चाहिए जुबली पार्क की ताहिरा अपार्टमेंट में लापरवाही की वजह से कहीं न कहीं इस मासूम बच्चे की जान गई है आखिर जिम्मेदार कौन है इसे बच्चे के साथ रहाधसा हो गया खेर वह बात अलग है कि आपका बेटा वापस नहीं आता मगर आप क्या चाहते हैं कि आगे धोबार यहाधसा किसी बच्चे के साहत ना हो कि इसलिए आप अवाज उठाओगी या नहीं उठाओगे कि आपको कुछ कहा है यहां कि लोगों ने कुछ आसवासन दिया कुछ भी नहीं कि आपके बच्चे के साथ यह जो हट सा हुआ इसका जिम्मेदार आपको क्या लगता है कौन होगा कि आपने बच्चे को पांच उर्पया दिये वीचे चीज लाने के लिए तो आपके बच्चे को लिप्ट का दर्वासा खोलना आता था जी आता ग्रावरा आता था कितने हुआ जाता ही आता है तो आपके बच्चे की उमर के आदे साड़े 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 साड़े